आपके हिसाब से इस चुनाव में भाजपा का विरोधी कौन है? आपकी लड़ाई किससे है, कांग्रेस से है या आम आदमी पार्टी जो कि अब अपनी जगह बनाने की कोशिश?
देखिए, हम हमारे सकारात्मक मुद्दे लेकर चुनाव में जा रहे हैं। 27 साल से हम यहाँ पर शासन में है। 27 साल में गुजरात को हमने परिवर्तित किया है, गुजरात के अंदर आमूल चूर परिवर्तन किया है और अगले 10 साल का रोड मैप भी हमारे पास है। तो हम किसी का विरोध करने के लिए चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। हमारे रोड मैप के आधार पर और हमारे पास्ट रिकॉर्ड को दोनों को मिलाकर गुजरात की जनता को मैं अपील करना चाहता हूं, फिर से एक बार आशीर्वाद लीजिए। ये डबल इंजन सरकार बची कुची जो, जो कोई भी कसर है इसको समाप्त कर कर समग्र देश के अंदर गुजरात को एक नंबर का राज्य बनाएगी, जो बन चुका है, और उसको लंबे समय तक ये स्थिति को बनाने के लिए हम एक बहुत बड़ी नींव डालने का काम कर देंगे।
आगे के रोड मैप की बात करते हैं। अब तक का जो आपका ट्रैक रिकॉर्ड है उसके बाद अब यहां से आप गुजरात को किस दिशा में ले जाना चाहते हैं? नए आइडियाज इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के क्या हैं? क्या उम्मीद की जाए अगर एक बार फिर से आपको मौका मिलता है सरकार में आने का?
देखिए, जहां तक आगे के रोड मैप का सवाल है, वो कांग्रेस के इतने लंबे शासनकाल के अंदर गुजरात के अंदर विकास अहमदाबाद मुंबई हाईवे की दोनों ओर ही सिमट कर रह गया था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गुजरात के अंदर 9 हाईवे बनाए और विकास को हर जिले के अंदर टेक्निकल तरीके से पहुंचाने का काम। जब हाईवे पहुंचता है तो विकास पहुंचता है। हर यात्रा धाम को रोड से जोड़ा, हर पोर्ट को रोड से जोड़ा और गुजरात के सभी नाकों को रोड से जोड़कर हमने गुजरात के अंदर एक विकास का माहौल बना है। मोदी जी ने जिस प्रकार से यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन लाए हैं, आज न केवल गुजरात, देश भर के बच्चे यहाँ के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में दाखिला लेकर अपनी करियर को एक नया स्वरूप दे रहे हैं। और स्टार्टअप की जो इनिशिएटिव मोदी जी ने लिया है, ढेर सारी पॉलिसियां बनाई है, वो सारी पॉलिसियों के इम्प्लीमेंटेशन के लिए यहाँ पर एक बहुत अच्छा तंत्र हमने ऑलरेडी बना चुके हैं, जिस पर एक बहुत बड़ी इमारत खड़ी होने वाली है। और ये सारी चीजें गुजरात की जनता को बहुत अच्छे तरीके से मालूम है। गुजरात में बहुत कम गांव ऐसे हैं जहां बैंक नहीं है, और उसमें भी बहुत कम गांव ऐसे हैं जहां इलेक्ट्रॉनिक तरीके से पैसा ट्रांसफर नहीं होता है। अब ये पूरा जो इकोसिस्टम बना है, वो इकोसिस्टम पर गुजरात के अर्थतंत्र को, गुजरात की जनता को विकास के रास्ते पर ले जाने का काम अब शुरू होने वाला है।
सर, जब गुजरात में साधारण तौर पे लड़ाई दो पार्टियों के बीच में होती है, जब भी त्रिकोणीय मुकाबला होता है तब 1990 में जब लास्ट टाइम हुआ था तब एकदम ही अजीब सा रिजल्ट आया था।
इस लड़ाई को आप कांग्रेस और बीजेपी की लड़ाई के तौर पे देखते हैं या त्रिकोणीय लड़ाई के तौर पे देखते हैं? और क्या आपको लगता है कि ये बात सही है कि जैसे एक दफा पहले हो चुका है, जब तीन पार्टियां होती हैं तो रिजल्ट अनप्रिडिक्टेबल हो सकता है?
अनप्रिडिक्टेबल तो नहीं होता, हर बार हम चुनाव जीते हैं। नब्बे के बाद एक भी चुनाव, चाहे लोकसभा का हो या विधानसभा का, भारतीय जनता पार्टी नहीं हारी। हर बार हमें गुजरात की जनता ने अपना आशीर्वाद दिया है। और ऐसा नहीं है कि त्रिकोणीय जंग भी पहली बार हो रहा है। त्रिकोणीय जंग दिखाई पड़ता है, जब नतीजे आएंगे तब मालूम पड़ेगा त्रिकोणीय जंग था या नहीं था। परंतु दिखाई पड़ने वाला त्रिकोणीय जंग गुजरात में निकट भूतकाल के अंदर दो बार हुआ। शंकर सिंह वाघेला ने भी अपनी पार्टी बनाई थी, श्री केशुभाई पटेल ने भी अपनी पार्टी बनाई थी, इसके पहले चीमन भाई पटेल ने अपनी पार्टी बनाई थी, कांग्रेस के बहुत बड़े दिग्गज नेता थे, राष्ट्रीय महासचिव थे। रतिभाई रतुभाई अदानी ने भी अपनी एक पार्टी बनाई थी। चारों बार गुजरात की जनता ने द्विपक्षीय जंग को ही सर्टिफाइड किया, थप्पा लगाने का काम किया। और इस बार भी मैं स्पष्ट मानता हूं कि लड़ाई भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में है।